कहानी का नाम अम्मू और गौरया लिखा है विनिथा आरने चित्रांकन जैश्ट सीवन का है हिंदी में अनुवाद सदाफ जफर प्रकाशन प्रथम बुक्स वो बस इंतजार करता रहा मगर अम्मू के मम्मी और पापा उस दिन भी नहीं आए वे आएंगे अम्मू ने खुद को समझाया कवा आया कबूतर आया उसने कहीं से तोते की चिलाने की आवाज भी सुनी वे अगले दिन भी नहीं आये और उसके अगले दिन भी नहीं दादी मा ने मुठी भर रात का बचा हुआ चावल तोते के आगे फ्यक दिया उसे खाने कबूतर का चुन्ड भी वहाँ आ बैठा अम्मू ने उनकी आँखों में देखा वह भी उसे घुरने लगे बिना पलक चपकाए फिर आये कवे वो तो बहुत ही धीर थे उन्होंने बड़े बड़े चावल के निवाले चुगने शुरू कर दिये साथी फुदक कर और पास आ गए अम्मू ने उनकी आँखों में देखा और उन्होंने वापस उसे घुरा वो भी बिना पलक चपकाए उसे मम्मी और पापा के साथ बिताये वो सारे मज़दार पल याद आने लगे जब वे सब साथ मिलकर खेलते थे और फिर अचानक वो तीनों एक परिवार का हिस्सा नहीं रह गए वे नन्नी छिणिया कहां गई शायद उन्हें चावल पसंद नहीं अम्मू ने सोचा उसने मुंडेर पर एक जम्मच भर कर धलिया रख दिया उसने कुछ रोटी का चूरा भी वहाँ छोड़ दिया चार दिन बिच चुके थे फिर भी वे नहीं आये अगली सुबह दादी थोड़े से डोसे के साथ तयार थी आओ उन्होंने उसे आवाज दी अम्मू ने ठंडी सांस ली मम्मी ने अभी भी फोन नहीं किया था और वो नन्ही चिड़िया भी नहीं आयी थी दादी उदास नजर आ रही थी उन्हे क्या कहते है उन छोटी भूरी चिड़ियों को अम्मू ने उनसे पूचा गौरया दादी ने जवाब दिया मेरे नन्हे चिड़े क्या तुम्हे उनकी आदाती है नहीं मैं याद नहीं करता अम्मू ने कहा पर दादी तो जानती थी कि अम्मू के मन में क्या है मम्मी गौरया और पापा गौरया कहीं व्यस्त होंगे उन्होंने कहा अरे ये क्या अचानक वे आगे वो नन्ही भूरी चिड़िया कौन सी मम्मी गौरया है और कौन पापा गौरया अम्मू ने पूछा खुशी से वो फूला नहीं समा रहा था वो आशा करने लगा कि पीले भूरे रंग वाली मम्मी गौरया है यह नरम और कोमल दिख रही थी दादी मा ने कहा वो गहरे रंग वाला जिसकी आखें चारो और बनी रेखाओं के कारण बड़ी दिखाई दे रही है वो पापा गौरया है रविवार को अम्मू और उसकी दादी मा एक साथ गौरया को दाने खिलाने वाला फीडर बनाने के लिए बैठे जब उन्होंने छेद बनाया और बीज डाले दादी मा ने कहा अदालत ने अभी तक कोई फैसला नहीं किया है अम्मू ने डवडबाई आखों के साथ चेहरे को दूसरी और घुमा लिया वो तुम्हें प्यार करते हैं ये तुम जानते हो न उन्हें बस थोड़ा समय चाहिए उस शाम तीन गौरया आई दो नहीं तीन अम्मू खुशी से नाचना कूदना चाहता था पर वा बस एक मोर्ती की तरह खड़ा रहा वो उन चिड़ियों को डरा कर उड़ाना नहीं चाहता था वो फुदक कर फीडर में गई और एक दोसरे को दाना खिलाते हुए बाहर निकली क्या ये वही गौरया हैं? अम्मू ने पूचा दादी मा को तो सारी गौरया एक सी लगती थी पर उन्होंने उन्हें गौर से देखा और बोली अरे हां मम्मी और पापा गौरया ही हैं और वे अपने साथ एक चूजे को भी लाए हैं अम्मू खुशी से मुस्कुरा दिया